नमस्कार, आप देख रहे हैं next9newsnation और मैं हूं आपके साथ नेहा। परिवारवाद को लेकर अक्सर बीजेपी के निशाने पर आने वाली समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने पलटवार करते हुए गुरुवार को भारतीय जनता पार्टी को सबसे बड़ी परिवारवादी पार्टी करार दिया। अखिलेश ने मुजफ्फरनगर के बढ़ाना इलाके में सपा द्वारा आयोजित कश्यप महासम्मेलन में कहा, बीजेपी सबसे बड़ी परिवारवादी पार्टी है। बीजेपी को अपना परिवारवाद नहीं दिखाई देता। अखिलेश ने संपूर्ण सपा को समाजवादी परिवार करार देते हुए कहा, समाजवादी पार्टी समाजवादी परिवार है, हम सभी समाजवादी परिवार के लोग हैं। समाजवादी पार्टी लगातार लोगों को जोड़ने का काम कर रही है, कई छोटे दलों को भी साथ लिया है। गौरतलब है कि बीजेपी परिवारवाद के मुद्दे को लेकर सपा और मुलायम सिंह यादव कुनबे को अक्सर घेरती रही है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अक्सर अपने भाषणों में सपा को एक परिवार की पार्टी कहते रहे हैं। सपा प्रमुख ने कहा कि विधानसभा चुनाव में इंकलाब होगा और 2022 में बदलाव होगा। प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार बनने जा रही है। सपा के साथ हर वर्ग का समर्थन है। उन्होंने कहा, समाजवादी की सरकार बनने पर किसानों का सम्मान होगा, नौजवानों को नौकरी मिलेगी, महंगाई कम होगी, बिजली के बिल से किसानों बुनकरों को राहत मिलेगी, सिंचाई में मुफ्त मुफ्त करेंगे, पढ़ाई का अच्छा इंतजाम किया जाएगा। पूर्व मुख्यमंत्री ने भरोसा दिलाया कि समाजवादी पार्टी की सरकार में कश्यप समाज से लेकर सभी वर्गों का सम्मान होगा। कश्यप समाज की जो 18 सूत्री मांगे हैं उन पर विचार किया जाएगा। किसान, पिछड़े, अगड़े, दलित, अल्पसंख्यकों सहित सभी वर्गों की बड़े पैमाने पर भागीदारी रहेगी। अखिलेश ने साथ में ये भी कहा कि बीजेपी सरकार ने किसानों, नौजवानों, पिछड़े दलितों, अगड़ों सभी को धोखा दिया है। ये नफरत फैलाने वाले, समाज में खाई पैदा करने वाले लोग हैं। उन्होंने कहा कि जो सरकार पिछड़ों की गिनती नहीं करा सकती है वह हक और सम्मान नहीं देगी। बीजेपी पिछड़ों का आरक्षण छीन रही है। समाजवादी सरकार आने पर पिछड़ों की गिनती कराकर भागीदारी और सम्मान दिया जाएगा। पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा कि पूर्वांचल के लोगों ने बीजेपी के लिए दरवाजा बंद कर दिया है, पश्चिमी यूपी के लोग भी उसके लिए दरवाजा बंद कर देंगे। किसान, नौजवान, पिछड़े, अगड़े, दलित, अल्पसंख्यक सभी मिलकर इस बार बीजे बीजेपी का सफाया कर देंगे। अब देखना ये होगा कि अखिलेश यादव के दिए ये बयान और दिए ये वादों को वो किस हद तक पूरा करके दिखाते हैं। क्या वो अपनी कुर्सी को दोबारा उत्तर प्रदेश में ला सकेंगे या नहीं ला सकेंगे? देख, अब ये तो चुनाव आने के बाद ही पता चलेगा। ऐसी और खबरों के लिए बने रहिए next9newsnation के साथ। धन्यवाद।